स्वागत है दोस्तों आपका आज की बेहद बड़ी और ताजा खबरों में। आज की मुख्य खबरों और Breaking news headlines news के तहत ताजा खबर आ रही है कि अब रेलवे किसानों को देने वाली है बड़ा मौका। जी हां, शुरू करेगी योजना, तो जानेंगे इस खबर के बारे में। साथ ही दोस्तों राशन वितरण को लेकर एक बड़ी खबर है। जी हां, अब मिलेगा और ज्यादा राशन। इसी के साथ दोस्तों अब ट्रैफिक नियमों को तोड़ने पर लगेगा बेहद ज्यादा जुर्माना, लागू हुए ये नए नियम। साथ ही दोस्तों अब इस राज्य में दूध उपहार योजना से दूर किया जाएगा कुपोषण और एनीमिया। जी हां, जानेंगे इस खबर के बारे में। साथ ही दोस्तों टिकटॉक को लेकर बड़ा अपडेट। जी हां, अमेरिका में भी बैन हुआ चीनी ऐप। जी हां, तो जानेंगे इस खबर के बारे में विस्तार से। तो दोस्तों आज इन्हीं सब खबरों के बारे में आपको बताएंगे। इसके अलावा भी कई अन्य बड़ी खबरें हैं जिसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें। साथ ही दोस्तों वीडियो के बारे में आपकी जैसी भी राय हो कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही दोस्तों हमारे जाबाज कोरोना वीरों के लिए दिल से कमेंट में जय हिंद वंदे मातरम जरूर लिखे। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के फटाफट से जानते हैं आज की सभी बड़ी खबरों को। पहली खबर, बाड़मेर के 50 परिवारों के 250 लोगों ने अपनाया हिंदू धर्म। जय दोस्तों अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के मौके पर बुधवार को बाड़मेर जिले के पायला कला पंचायत समिति के मोतीसरा गांव में रहने वाले 50 मुस्लिम परिवारों ने हिंदू धर्म ग्रहण कर लिया है। हिंदू धर्म अपनाने वाले परिवार के बुजुर्गों का कहना है कि उनके पूर्वज हिंदू थे। इतिहास का ज्ञान होने के बाद उन्होंने बिना किसी के दबाव के स्वेच्छा से हिंदू धर्म ग्रहण किया है। वहीं बता दें कि हिंदू धर्म अपनाने वाले सुबन राम ने बताया कि मुगल काल में मुस्लिमों ने हमारे पूर्वजों को डरा धमकाकर मुस्लिम बनाया था, लेकिन हम हिंदू धर्म से ताल्लुक रखते थे, लिहाजा मुस्लिम हमसे दूर ही रहते हैं। बकौल सुबन राम इतिहास की जानकारी होने के बाद हमने इस चीज पर ऊपर गौर किया और हम हिंदू हैं और हमें वापस हिंदू धर्म में जाना चाहिए। हमारे रीति रिवाज पूरे हिंदू धर्म से संबंध रखते हैं। इसी के बाद पूरे परिवार ने हिंदू धर्म में वापसी की इच्छा जताई। फिर घर पर हवन यज्ञ करवाकर जनेऊ पहनकर परिवार के सभी 250 सदस्यों ने फिर से हिंदू धर्म में वापसी कर ली है। दोस्तों इन परिवारों के हिंदू धर्म में वापसी पर आपका क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए दोस्तों अब जानते हैं अगली खबर। यूपी में अब ट्रैफिक नियम तोड़ने पर चुकानी होगी भारी कीमत, देखिए नए जुर्माने की लिस्ट। जी दोस्तों ट्रैफिक नियम तोड़ने वाले सतर्क हो जाए, क्योंकि भारी भरकम नया जुर्माना आपकी जेब हल्की कर सकता है। नए जुर्माने के साथ चालान करने की पूरी तैयारी हो गई है। वहीं परिवहन विभाग के एनआईसी ने ई चालान सॉफ्टवेयर में नए जुर्माने का ब्यौरा दर्ज करा दिया है। इस संबंध में सभी आरटीओ चेकिंग दल को मैसेज भेजकर बता दिया गया है ताकि नए जुर्माने की ई चालान की कार्रवाई कर सके। वहीं परिवहन विभाग के IT cell के एनआरटी प्रशांत पांडे बताते हैं कि 31 जुलाई को शासनादेश जारी होने के बाद ई चालान व्यवस्था में बदलाव करने का काम पूरा हो गया है। इस संबंध में प्रदेश भर के चेकिंग दलों में ई टेबलेट के नए जुर्माने का ब्यौरा दर्ज करा दिया गया है। इन दरों पर वसूलेंगे जुर्माना। बगैर हेलमेट होने पर 1000 रुपए, बगैर सीट बेल्ट 1000 रुपए, बगैर बीमा 1000 रुपए, ड्राइविंग लाइसेंस के साथ मोबाइल पर बात करने पर 1000 रुपए, गलत नंबर प्लेट के साथ होने पर 5000 रुपए, बिना ड्राइविंग लाइसेंस 5000 रुपए, तेज रफ्तार में वाहन चलाने पर 1000 रुपए और बिना गाड़ी कागजात 5000 रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। सरकार ने 8 करोड़ राशन कार्ड धारकों को अधिक राशन देने का किया ऐलान, ऐसे करे आवेदन। जी दोस्तों, राशन कार्ड केंद्र सरकार द्वारा जारी किया जाता है। कोरोना काल में किसी को भी अनाज की कमी ना पड़े, इसके लिए केंद्र सरकार ने 8 करोड़ राशन कार्ड धारकों को ज्यादा राशन देने का ऐलान किया है। राशन कार्ड के तहत उचित दर पर दुकानों से गेहूं, चावल आदि मार्केट मूल्य से बेहद कम दाम पर खरीद सकते हैं। इसका उपयोग कई जगहों पर आईडी प्रूफ के तौर पर भी होता है। वहीं सरकार ने one nation one ration card की व्यवस्था लागू कर दी है। इस व्यवस्था के तहत किसी भी प्रदेश का राशन कार्ड धारक देश के किसी भी कोने में राशन ले सकता है। वहीं सरकार ने इसके लिए वेबसाइट प्रारंभ कर दी है। आप घर बैठे राशन कार्ड को ऑनलाइन बनवा सकते हैं। इसके लिए आपको ऑफिशियल साइट पर जाना होगा। आपको राशन कार्ड का आवेदन करने के साथ ही 5 से 45 रुपए फीस देनी होगी। वहीं एप्लीकेशन सबमिट होने के बाद इसे फील्ड वेरिफिकेशन के लिए भेजा जाता है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। हरियाणा में अब दूध उपहार योजना से दूर किया जाएगा कुपोषण और एनीमिया। जय दोस्तों, हरियाणा सरकार ने महिलाओं व बच्चों को कुपोषण एनीमिया से निजात दिलाने के लिए मुख्यमंत्री दूध उपहार योजना और महिला एवं किशोरी सम्मान योजना बुधवार को शुरू कर दी है। सीएम मनोहर लाल ने इसका शुभारंभ किया है। दूध उपहार योजना के तहत 1 से 6 वर्ष के बच्चों को व गर्भवती दूध पिलाने वाली माताओं को फोर्टिफाइड सुगंधित दूध पाउडर दिया जाएगा। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। भारत दुनिया का तीसरा सबसे अधिक कोरोना प्रभावित देश, संक्रमण के मामले 20 लाख के पार, 41,000 से ज्यादा मौतें। जय दोस्तों, भारत में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले गुरुवार को 20 लाख के पार हो गए हैं। वहीं इससे ठीक होने वालों की संख्या साथ ही राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्राप्त आंकड़ों से ये जानकारी मिली है। दरअसल केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के सुबह 8 बजे अद्यतन किए गए आंकड़ों के अनुसार देश में एक दिन में संक्रमण के 56,282 नए मामले सामने आने के बाद गुरुवार को कुल संक्रमितों की संख्या 20,000 के पार हो गई है। वहीं 24 घंटों में संक्रमण के कुल 900 से ज्यादा मौतें सामने आई है। इससे मृतकों की कुल संख्या 41,000 से ज्यादा हो गई है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। केंद्र सरकार ने कोविड-19 पैकेज की दूसरी किस्त के लिए जारी किए 890.32 करोड़ रुपए। जय दोस्तों, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने गुरुवार को कहा कि केंद्र ने 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को कोविड-19 इमरजेंसी रिस्पांस और स्वास्थ्य प्रणाली तैयारी पैकेज की दूसरी किस्त के रूप में 890.32 करोड़ रुपए जारी किए हैं। प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को दी गई वित्तीय सहायता वहां कोविड-19 संबंधी स्थिति पर आधारित है। वहीं मंत्रालय ने बताया कि दूसरी किस्त में वित्तीय मदद प्राप्त करने वालों में छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पंजाब, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम और सिक्किम शामिल है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर।
भारत बनेगा ज्ञान का सुपर पावर, नई शिक्षा नीति पर आज देश को संबोधित करेंगे PM modi. जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत उच्च शिक्षा के रूपांतकारी सुधारों पर आयोजित एक सम्मेलन में उद्घाटन भाषण देंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय से जारी एक बयान में कहा गया है कि सम्मेलन का आयोजन मानव संसाधन विकास मंत्रालय की ओर से विश्व अनुदान आयोग के द्वारा किया जा रहा है। सम्मेलन के दौरान राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत कवर किए गए शिक्षा के महत्वपूर्ण पहलुओं जैसे कि समग्र, बहुविषयक एवं भविष्य की शिक्षा, गुणवत्तापूर्ण अनुसंधान और शिक्षा में बेहतर पहुंच के लिए प्रौद्योगिकी के समान उपयोग पर विशेष सत्र आयोजित किए जाएंगे। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। अक्टूबर में भारत आ सकते हैं रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, कई समझौते के होने की उम्मीद। जी हां दोस्तों, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की अक्टूबर में प्रस्तावित भारत यात्रा के दौरान होने वाली वार्षिक शिखर बैठक में दोनों देशों के बीच कई उच्च स्तरीय समझौते होने की संभावना है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव ने बताया कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूसी राष्ट्रपति पुतिन के बीच बातचीत हुई थी। इसमें मोदी ने पुतिन को रूस में हुए संवैधानिक संशोधनों पर मिले जन समर्थन के लिए बधाई दी थी। साथ ही दोनों नेताओं के बीच क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा हुई थी। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। टिकटॉक के खिलाफ अमेरिका में बड़ी कार्रवाई, सरकारी उपकरणों में ऐप के इस्तेमाल पर बैन। जहां दोस्तों, अमेरिकी सीनेट ने सर्वसम्मति से संघीय कर्मचारियों को सरकार की ओर से दिए गए उपकरणों पर टिकटॉक ऐप का उपयोग करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह प्रतिबंध उस विधेयक को मंजूरी मिलने के बाद लगाया गया है जिस पर गुरुवार को सीनेट में मतदान कराया गया। वहीं व्हाइट हाउस ने टिकटॉक ऐप को सुरक्षा कारणों से खतरा बताया है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। भारतीय रेल का किसानों को बड़ा तोहफा, फल सब्जियों के लिए आज से दौड़ेगी किसान ट्रेन। जी हां दोस्तों, किसानों को राहत देने के लिए भारतीय रेलवे ने नई ट्रेन की शुरुआत की है। फल और सब्जियों के मालवाहन के लिए भारतीय रेल 7 अगस्त से अपनी पहली किसान रेल सेवा शुरू करने जा रही है। रेलवे ने बृहस्पतिवार को बताया कि ऐसी पहली रेलगाड़ी महाराष्ट्र के देवलाली से bihar के दानपुरा के बीच चलेगी। वहीं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इस साल फरवरी में पेश बजट में जल्दी खराब होने वाली फल एवं सब्जियों जैसे उत्पादों के मालवाहन के लिए किसान रेल चलाने की घोषणा की थी। इस सार्वजनिक निजी भागीदारी योजना के तहत शीत भंडारण के साथ ही किसान उपज के परिवहन की व्यवस्था होगी। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। भ्रष्ट और सुस्त अफसरों को जबरन रिटायर्ड करेगी केंद्र सरकार, तैयार हो रही लंबी सूची। जहां दोस्तों, केंद्र सरकार अपने मंत्रालयों और विभागों में लंबे समय से बैठे भ्रष्ट और सुस्त अफसरों की सेवा पर कैंची चलाने के लिए लंबी सूची तैयार कर रही है। 50 साल की आयु पर पड़ाव पार साल की आयु का पड़ाव पार कर चुके इन अफसरों को FR 56J rules 48 of CS pension rule 1972 नियम के तहत जबरन रिटायरमेंट दी जाएगी। इनमें A, B और C श्रेणी के अधिकारी शामिल है। बता दें कि सभी केंद्रीय संस्थानों से इन अधिकारियों की रिपोर्ट मांगी गई थी। वहीं कोरोना संक्रमण के दौरान इन अधिकारियों की फाइलें आगे नहीं बढ़ सकी है। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही खबरें देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। साथ ही दोस्तों वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय हो कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।